किसानमित्रों आज हम बात करेंगे काली मिर्च की खेती के बारे में आज की समय में काली मिर्च की मांग बहुत ज़्यादा है इसलिए इसकी खेती से आजकल किसानों को काफी अच्छा मुनाफ़ा प्राप्थ हो रहा है इसके प्रतीक पौधे से आपको लगबग 10-15,000 रुपए की आमधनी हो सकती है इस हिसाब से अगर आप एक साल में काली मिर्च के 300 पौधे भी लगाते हैं तो आपको लगबग 40-45 लाक रुपए तक की कमाई हो सकती है अगर बाजार में काली मिर्च के भाव की बात करें तो यह कम से कम 400 से लेकर 500 रुपए प्रती किलो के बीच है किसानमित्रों काली मिर्च की खेती में घाटे की संभावना ना के बराबर है आपके पास इसे विदेशों में भी निर्यात करने का विकल्प है वैसे तो काली मिर्श के प्रमुकुत पादक राज्य केरल, करनाटक और तमिल नाडू है लेकिन महराष्ट्र, कुर्ग, मलावार, कोचीन, त्रावनकोर और असम के पहाड़ी इलाकों में भी काली मिर्श की खेती की जा रही है आजकल 36 गड़ में भी काली मिर्श की बड़े पैमाने पर खेती की जा रही है काली मिर्श की खेती के लिए अधिक ठंडी जगा उप्योक्त नहीं होती है इसके लिए 12 डिग्री से उपर का तापमान अच्छा माना जाता है इससे नीची के तापमान में काली मिर्च की खेती संभव नहीं है काली मिर्च की खेती के लिए सालाना 200 मिली मीटर बारिश भी बहुत जरूरी है किसानमित्रों वैसे तो काली मिर्च किसी भी प्रकार की मिट्टी में उगाई जा सकती है लेकिन इसकी खेती के लिए लाल मिट्टी सबसे अच्छी मानी जाती है अगर आप काली मिर्च की खेती करने जा रहे हैं तो या ध्यान रखें कि इसका रोपन सितंबर महीने में हर हाल में जरूर पूरा कर लिया जाए तो किसानमित्रों ये धाज का कृश्य पिटारा हमें उम्मीद है कि ये कारिकरम आपको काफी पसंद आया होगा अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर भी करें किसानमित्रों आपका बहुत बहुत धन्यवाद